तो बच्चों हम लोग आ चुके हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर पे। आज के इस लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं solenoid के बारे में। तो हम लोग पहले पढ़ते हैं solenoid क्या होता है, फिर उसके बाद हम देखेंगे कैसे एक solenoid magnetic field बनाता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक डायग्राम बना रखा है बच्चों। Solenoid बेसिकली होता क्या है, जब हम किसी सॉफ्ट आयरन कोर पे कॉपर वायर को वाउंड करते जाएं तो हमारा solenoid तैयार हो जाता है। अब इस solenoid में जैसे ही हम लोग करंट पास करते हैं बैटरी के थ्रू, तो जैसे ही करंट जाएगा तो ये मैग्नेटिक फील्ड बनाना शुरू कर देता है। अब हम यही जानने वाले हैं कि ये मैग्नेटिक फील्ड बना कैसे रहा है। तो सबसे पहले हम ये लिख लेते हैं what solenoid is. तो यहाँ पर हम लिखते हैं long solenoid is a device insulated copper wire wounded to produce magnetic field when current passes through it. तो देखिए बच्चों ये हमने पढ़ लिया solenoid क्या होता है। क्या बताया मैंने, सॉफ्ट आयरन कोर पे अगर हम कॉपर वायर को वाउंड करते जाएं, लपेटते जाएं, तो एक तैयार हो जाता है solenoid. अब बात करते हैं सॉफ्ट आयरन कोर क्या होता है। सॉफ्ट आयरन कोर बच्चों एक ऐसा मटेरियल होता है, ये बेसिकली एक होता है फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। मैं नाम बता देता हूँ, आप हायर क्लासेस में इसके बारे में डिटेल में पढ़ोगे, क्लास ट्वेल्थ में। मटेरियल का नाम क्या है, फेरोमैग्नेटिक। इस मटेरियल को ही हम लोग बोल रहे हैं सॉफ्ट आयरन कोर। अब ये जो मटेरियल है फेरोमैग्नेटिक, ये करता क्या है, ये more number of magnetic field line को अपने अंदर से पास कराता है। More number of field line passes through it, इस तरीके से। यानी ये जो सॉफ्ट आयरन कोर है इसमें मटेरियल यूज हो रहा है, मटेरियल का नाम है फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। ये ऐसे मटेरियल होते हैं जो अपने अंदर से ज़्यादा से ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड लाइन पास कराते हैं, जिससे एक अच्छी मैग्नेट बन सके। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि ये मैग्नेटिक फील्ड कैसे बनाती है। तो देखिएगा हमने क्या करा, जैसे यहाँ से करंट छोड़ेंगे तो ये देखिए करंट इसमें से होकर जाएगा और यहाँ से वापस से बैटरी में आ जाएगा। अब मैंने सॉफ्ट आयरन कोर को हटाकर एक डायग्राम दिखा रखा है। यहाँ पर अब आप देख सकते हैं जो कॉपर वायर है इसके ऐसे करके हेलिकल शेप्स बने हुए हैं। अब जब आप यहाँ से देखेंगे तो हमारा जो करंट है देखिए इस तरीके से जा रहा है ऐसे। अब आप डायरेक्शन ज़रा पहचानिए कौन सी डायरेक्शन है, क्लॉक या एंटी क्लॉक। ऐसे अगर मैं इसे देखूंगा, ऐसे करके करंट जा रहा है तो ये है क्लॉकवाइज। यहाँ पर बच्चों जो करंट फ्लो कर रहा है वो है क्लॉकवाइज करंट। जब भी क्लॉकवाइज करंट किसी सर्कुलर रिंग में फ्लो करता है, मान लीजिए क्लॉकवाइज करंट है, तो हमेशा कौन सा पोल बनता है, साउथ पोल। ये हम प्रीवियस लेक्चर में पढ़ चुके हैं, नहीं देखा जाकर देखें फटाफट से। क्लॉकवाइज जब करंट बनेगा इस तरीके से तो कौन सा पोल बन जाएगा, साउथ। साउथ पोल यहाँ बन जाएगा। साउथ पोल बनने का मतलब है कि यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड लाइन एंटर कर रही होंगी, अंदर जाती हुई दिख रही होंगी कुछ ऐसे, क्योंकि हमने क्या पढ़ी थी प्रॉपर्टीज, नॉर्थ से निकलती हैं साउथ में एंटर करती हैं। यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड लाइन अंदर एंटर करती हुई दिखाई देंगी इस तरीके से। और जब ये एक साइड से एंटर कर रही हैं तो ऑब्वियस सी बात है दूसरी साइड से बाहर की तरफ निकलेंगी। तो यहाँ से जैसे ये निकलेंगी तो कर्व हो जाती हैं इस तरीके से, और ये वापस जाकर जुड़ जाती हैं इधर।
तो देखिए मैग्नेटिक फील्ड तैयार हो चुकी है। यहाँ कौन सा पोल होगा? अगर यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड लाइन हमें बाहर आती हुई दिखाई दे रही है तो यहाँ पर होगा बच्चों नॉर्थ पोल। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं solenoid में दो पोलरिटी आ चुकी हैं, south and north, magnetic field line बनना शुरू। तो इसीलिए solenoid को हम बच्चों बोलते हैं इट इज़ अ इलेक्ट्रोमैग्नेट। ये हमारी एक मैग्नेट होती है, पर ये है इलेक्ट्रोमैग्नेट। इलेक्ट्रोमैग्नेट क्यों बोला हमने इसे? नाम में ही आप देखिए, इलेक्ट्रो प्लस मैग्नेट। मैग्नेट का काम क्यों कर रही है? मैग्नेटिक फील्ड बनाना शुरू कर दिया, ऑब्वियस सी बात है, आयरन के ऑब्जेक्ट को अट्रैक्ट करेगी। इलेक्ट्रो इसलिए क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी से हमने मैग्नेट बनाई है ये, इसलिए इसका नाम है इलेक्ट्रोमैग्नेट। अब देखिए बच्चों, हमने ये तो पढ़ लिया solenoid एक इलेक्ट्रोमैग्नेट है और ये एक temporary magnet भी है। टेम्पररी इसलिए हम बोल रहे हैं इसको क्योंकि जब तक करंट है तब तक यहाँ मैग्नेटिक फील्ड है। जैसे आप करंट को ऑफ करेंगे वापस से मैग्नेटिक फील्ड ऑफ हो जाएगी और ये मैग्नेट का काम नहीं करेगा, ये बन जाएगा, ये हो जाएगा डीमैग्नेटाइज। आप एक इमेज में देख सकते हैं, जैसे ही हम लोगों ने एक आयरन नेल पे वायर लपेटा, सेल से कनेक्ट किया, तो ये छोटे-छोटे आयरन ऑब्जेक्ट को उठाना शुरू कर दिया क्योंकि ये solenoid बन गया। अब जैसे ही आप सेल को हटाते हैं तुरंत ये आयरन नेल्स नीचे गिर जाती हैं क्योंकि अब उसके अंदर से मैग्नेटिक प्रॉपर्टी हो गई है लॉस। अब हम बात करते हैं कि solenoid की मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो देखिएगा, पहला पॉइंट है magnetic field strength of solenoid depend upon current. ये पहला प्राइमरी फैक्टर रहेगा हमारा। हर केस में मैं यही लिख रहा हूँ, करंट है तभी ये है। तो हम इस चैप्टर में करंट के बिना मैग्नेटिक फील्ड बना ही नहीं रहे हैं। तो यहाँ पर हमने क्या पढ़ा, पहला point, magnetic field strength proportional to the current. जितना ज़्यादा आप करंट फ्लो कराएंगे उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड बनेगी। Magnetic field proportional to small N. अब देखिए स्मॉल एन है बच्चों यहाँ पर number of turns per unit length, complete name है इसका number of turns per unit length. अब इसका मतलब क्या होता है, जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए solenoid है इस तरीके से। अब इसके मान लीजिए एक सेंटीमीटर में टोटल दस टर्न्स हैं, कितने हैं दस। हर एक सेंटीमीटर में दस टर्न हम लोगों ने बना दिए हैं, तो ये जो दस टर्न है दिस इज छोटा एन। क्या है ये बच्चों हमारा स्मॉल एन, क्योंकि नंबर ऑफ टर्न्स क्या लिखा है मैंने पर यूनिट लेंथ, यानी पर यूनिट लेंथ के अंदर कितने रिंग्स के छल्ले हैं, तो यहाँ पर ये होगा छोटा एन। अब बात करते हैं कि बड़ा एन भी होगा क्या। यहाँ पर एक मैं फॉर्मूला लिख रहा हूँ, अगर कभी भी आपको स्मॉल एन कैलकुलेट करना है तो हम ऐसे करते हैं, total turns divided by total length, इस तरीके से कैलकुलेट होता है बच्चों small N. Total number of turns है ये है उसकी लेंथ टोटल solenoid की, जैसे डिवाइड करेंगे आपको मिल जाएगा स्मॉल एन। एक एग्जाम्पल के थ्रू देखें, यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, एक सेंटीमीटर में टोटल दस टर्न है। मान लीजिए दस सेंटीमीटर का है, अब मुझे पता करना है इसमें टोटल टर्न्स कितने हैं। तो टोटल टर्न्स के लिए क्या फॉर्मूला है, कैपिटल एन इक्वल टू छोटा एन इंटू एल। छोटा एन कितना है हमारे पास, दैट इज टेन। लेंथ कितनी है टोटल, टोटल लेंथ लिखेंगे दैट इज टेन। तो हमारे पास टोटल टर्न्स आ गए हंड्रेड।
इस तरीके से हमको यहाँ पर कैलकुलेशन करनी होगी छोटी मोटी। तो हमने सेकंड पॉइंट क्या पढ़ा, magnetic field strength of solenoid depend upon number of turns. जितने ज़्यादा आप टर्न्स बनाएंगे solenoid में उतना अच्छा आपका solenoid तैयार होगा। जैसे ही आप इन दोनों को कंबाइन करेंगे, ऑन कंबाइनिंग वन एंड टू, तो हमारे पास फॉर्मूला आएगा B proportional to N I. This is magnetic field strength of solenoid. तो ये बच्चों हमने सब कुछ solenoid के बारे में पढ़ा। क्या क्या हम लोगों ने पढ़ लिया। Solenoid एक इलेक्ट्रोमैग्नेट है, क्योंकि जब तक इलेक्ट्रिसिटी जाती है तब तक मैग्नेटिक फील्ड है, और ये temporary magnet है, जैसे ही आप करंट को ऑफ करेंगे ये डीमैग्नेटाइज हो जाएगा, यानी मैग्नेटिक पावर इसमें से लॉस। बनाया कैसे जाता है, सॉफ्ट आयरन कोर लेते हैं, मटेरियल कौन सा यूज़ करते हैं, फेरोमैग्नेटिक, क्योंकि इसमें ज़्यादा number of field line pass हो जाती हैं, जिससे ये एक स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक पावर होल्ड करके रखेगा अपने अंदर। वायर को बाउंड करते हैं, जितने ज़्यादा टर्न्स बनाएंगे उतना अच्छा solenoid, और करंट जितना ज़्यादा उतना अच्छा solenoid की फील्ड स्ट्रेंथ। और इस डायग्राम में हम लोगों ने ये दिखाया कि solenoid कैसे मैग्नेटिक फील्ड बनाता है। जैसे ही करंट भेजते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, सर्कुलर रिंग्स हैं इस तरीके से। सर्कुलर रिंग में हमने क्लॉक रूल से पढ़ा था कि कोई भी सर्कुलर रिंग में अगर करंट जाता है तो वो मैग्नेटिक पोल बनाता है, मैग्नेटिक पोल से मैग्नेटिक फील्ड लाइन बनेगी। वही यहाँ पर केस रिपीट होता है, जिसकी वजह से दो polarity develop, magnetic field line के लूप शुरू हो जाते हैं और ये बिहेव करता है एक मैग्नेट की तरह। एक पॉइंट मैं आपको और बता देता हूँ, अभी मैंने क्या बताया, solenoid एक temporary magnet है और परमानेंट मैग्नेट भी होती है। परमानेंट मैग्नेट वो होती हैं जिनकी मैग्नेटिक पावर कभी लॉस ना हो। आपने देखा होगा बहुत सारे टॉयज़ में, अलग अलग तरह के डिवाइसेस में परमानेंट मैग्नेट आती हैं, जिनको आप जनरली विंडोज़ या एलमेरा पे चिपका देते हैं। तो वहाँ पर वो जो मैग्नेट है वो जनरली स्टील से ज़्यादातर बनाई जाती है, क्योंकि स्टील की मैग्नेटिक पावर होल्ड करने की आदत बहुत अच्छी होती है। ये कई सालों तक उसमें मैग्नेटिक पावर होल्ड करके रखते हैं। That's why these are called permanent magnet. तो आप ये ध्यान रखिएगा टेम्पररी और परमानेंट मैग्नेट में क्या अंतर होता है। टेम्पररी कुछ देर के लिए जब तक उनमें एक कंडीशन है, परमानेंट हमेशा के लिए। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है difference between permanent and temporary magnet. चलिए शुरू करते हैं। temporary magnet मैंने भी बोला था इलेक्ट्रोमैग्नेट को कहते हैं। क्यों बोलते हैं टेम्पररी? देखिएगा, because they show magnetic behaviour when current is on. जब इनमें करंट ऑन होगा तभी ये मैग्नेटिक बिहेवियर शो करेंगे, करंट ऑफ होते ही इनमें मैग्नेटिक बिहेवियर गायब हो जाएगा, इसलिए ये टेम्पररी है। इधर आ जाते हैं परमानेंट में। परमानेंट में क्या होता है, इनका बिहेवियर कभी भी लॉस नहीं होता, हमेशा इनके अंदर मैग्नेटिक पावर रहती है, ये कभी भी डीमैग्नेटाइज नहीं होते। डीमैग्नेटाइज का मतलब इनकी मैग्नेटिक स्ट्रेंथ कभी ज़ीरो नहीं होगी। आगे बढ़ते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेट के अंदर बच्चों हम लोग पोलैरिटी को रिवर्स कर सकते हैं सिंपली करंट की डायरेक्शन को रिवर्स करके। जैसे ही आप करंट की डायरेक्शन को रिवर्स कर देंगे वैसे ही आपको इसमें पोलैरिटी भी रिवर्स हो जाएंगी। जैसे आप यहाँ देखिए, अगर मान लीजिए आप लोगों ने इस तरीके से solenoid बनाया, यहाँ बैटरी का पॉजिटिव है, तो मान लीजिए यहाँ से करंट जा रहा है क्लॉकवाइज में, तो यहाँ बन गया साउथ, इधर बन गया नॉर्थ। अगर आप इसी केस में बच्चों बैटरी की पोलैरिटी को उल्टा कर दें ऐसे, अब यहाँ साउथ आ जाएगा और यहाँ नॉर्थ आ जाएगा, तो ये पोलैरिटी रिवर्स की जा सकती है simply by changing the direction of current. इधर आ जाते हैं, यहाँ पर बच्चों परमानेंट में पोलैरिटी फिक्स रहेंगी, थर्ड पॉइंट है electromagnet produce strong field. Electromagnet याद रखिएगा सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फील्ड प्रोड्यूस कर सकती हैं, क्योंकि अगर आप उनमें करंट का अमाउंट बढ़ाते हैं तो इनकी मैग्नेटिक स्ट्रेंथ भी ज़्यादा होगी। अगर हम इधर बात करें तो इस केस में परमानेंट मैग्नेट की कांस्टेंट और वीक पावर होती है और इनकी हम स्ट्रेंथ को भी बढ़ा नहीं सकते हैं। तो ये था बच्चों डिफरेंस दोनों मैग्नेट्स के अंदर।